दोस्तों, आज मैं लेके आई हूँ deconstruct का vitamin C and ferulic acid serum के बारे में नॉन स्पॉन्सर्ड रिव्यू। इसको मैं अपने फेस पे यूज़ करके दिखाऊंगी, बात करूंगी इसके फ़ायदे नुकसान के बारे में, इसको परचेज़ करना सही रहेगा कि नहीं, ऐड में जो दिखाते हैं वैसा रिजल्ट है कि नहीं, ये सब कुछ आप जानोगे इस वीडियो में। सो वीडियो के एंड तक बने रहें, कोई पॉइंट मिस ना करें।
Hey guys, welcome welcome back to my channel. मैं हूं Shruti Mishra और आपका स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल पे। सो गाइस, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूं अगेन एक न्यू।
दोस्तों, ये है deconstruct का highly effective yet gentle vitamin C and ferulic acid serum, जो कि 10% विटामिन सी के साथ आता है। इसमें 0.5% फेरुलिक एसिड है। ये स्किन को ब्राइटन करने में मदद करता है और ये एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ के साथ आता है। देखिए दोस्तों, इसमें ये जो है ये 20 एम एल की प्रोडक्ट क्वांटिटी के साथ है। इसका प्राइस फाइव ट्वेंटी रुपीज़ है, लेकिन मैंने इसको सिर्फ चार सौ रुपये में परचेज़ किया। जहाँ से मैंने परचेज़ किया उसका Buying link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर कमेंट सेक्शन में दे दूँगी, तो आप भी अपने पैसे बचा सकते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो सीरम है ये करता क्या है, ये विटामिन सी के साथ आता है जो कि स्किन को ब्राइटन करेगा। फेरुलिक एसिड है जो कि एंटीऑक्सीडेंट रिच होता है, जो सन डैमेज हो गई है स्किन उसको ये रिपेयर करता है। देखिए इसमें इंग्रेडिएंट लिस्ट पूरी मेंशन की गई, जिसको आप पॉज करके चेक कर सकते हैं। जब इंग्रेडिएंट लिस्ट से सेटिस्फाइड हो तभी कोई प्रोडक्ट आप यूज़ करें। ये फ्रेगनेंस फ्री है, सल्फेट एंड पैराबेन फ्री है, डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है और जब आप इसको एक बार ओपन कर देते हैं तो सिर्फ छः मंथ तक ही इसको यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये छः मंथ की शेल्फ लाइफ के साथ आता है। देखिए दोस्तों, जब ये जो प्रोडक्ट है इसकी ट्वेंटी फोर मंथ की शेल्फ लाइफ है, जब ओपन करोगे तब छः मंथ तक का यूज़ कर सकते हो। पॉइंट क्लियर हो गया होगा। ये आता है देखिए कार्डबोर्ड बॉक्स में, और ये जो बॉक्स में आपको प्रोडक्ट की पूरी डिटेल देखने को मिल जाती है। इसमें टेस्टर साइज़ भी है और पूरा फुल साइज़ भी है, लेकिन फर्स्ट टाइम कोई भी प्रोडक्ट अगर आप ट्राई करते हो तो मेरी राय ये रहती है कि टेस्टर साइज़ परचेज़ करो, जब पसंद आए प्रोडक्ट तो बड़े में पैसे लगा सकते हो। देखिए आप इसको डे एंड नाइट दोनों यूज़ कर सकते हैं। और ये जो प्रोडक्ट है अगर फर्स्ट टाइम यूज़ करो तो पैच टेस्ट ज़रूर कर लो। पैच टेस्ट तो मस्ट होता है कोई भी skincare या हेयर केयर प्रोडक्ट यूज़ करने से पहले, इसीलिए मैं पैच टेस्ट के लिए हमेशा कहती हूँ। अंदर आपको ग्लास जार बॉटल मिल जाती है, ग्लास जार है और पंप आपको मिल जाता है। टेस्टर साइज़ में भी पंप अवेलेबल है, जो कि बहुत अच्छी बात लगी। लेकिन दोस्तों एक ड्रॉबैक इसके बारे में मुझे ये लगा कि इसका पंप जब आप फेस पे डायरेक्ट लगाओगे सीधी सीधी खड़ी बोतल, तो उसमें ये वर्क नहीं करता। जब हैंड में लेके लगाओगे तो वो टेढ़ा करके पंप यूज़ करोगे तब ये वर्क करेगा। तो बहुत लोग पूछते हैं ना पंप काम नहीं कर रहा, तो उसकी वजह ये भी हो जाती है। अगर कंसिस्टेंसी एंड फॉर्मूले के बारे में बात करें, भाई ये बहुत ही ज़्यादा लिक्विडी सीरम है और बहुत ज़्यादा लाइट वेट है। सॉरी कैमरा थोड़ा फोकस नहीं कर पाया, उसके लिए मुझे माफ़ करें, मैंने थोड़ा सा गलती कर दी, लेकिन फिर भी आप देख सकते हो कि सीरम बहुत लाइट वेट है और स्किन में क्विकली एब्जॉर्ब हो जाता है। और उसके बाद एक बिल्कुल मैट फिनिश नहीं, थोड़ी सी डुई ग्लोई फिनिश देता है। देखो फेस को अच्छे से क्लीन करने के बाद ही सीरम को लगाना है।
और उसके बाद तीन, दो से तीन ड्रॉप आपको लगाने हैं और देखिए इसको डैब डैब करके स्किन में एब्जॉर्ब कराना है। इस तरीके से आप ये सीरम लगाएंगे तो स्किन में क्विकली एब्जॉर्ब हो जाएगा। और देखिए ये प्रोडक्ट जो है क्वांटिटी में कम ही लगता है। देखिए अगर आप डायरेक्ट फेस पे लगाएंगे तो उसका पंप काम नहीं करता, तो आ, फिर प्रॉब्लम हो सकती है, वरना बहुत लोग कहेंगे कि आपने हाथ में लेके लगाया। देखिए मैं इसको छः सात दिन से यूज़ कर रही हूँ, मुझे बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को लगा। छः सात दिन में ही स्किन बहुत ऐसे ब्राइटन सी लग रही, एक टोन, बाकी बहुत फेयरनेस कुछ नहीं मिल गया, लेकिन स्किन ब्राइटन लग रही है। मैं ये उनको रिकमेंड करूँगी जो स्किन ब्राइटनेस चाहते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और फर्स्ट टाइम यूज़ करें तो पैच टेस्ट करें। टेक केयर, बाय दोस्तों।